जाएं दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे माई एजूकेशन चैनल पर और आज आपको हम पढ़ाएंगे घड़ी से समधित कुछ प्रश्ण ठीक है तो आए देखते हैं घड़ी से समधित जो प्रश्ण होता है वो कैसे होता है उनको कैसे स्वाल्व किया जात ठीक है और इस घड़ी में सबसे उपर हमारा इधर होता है 12 यहां होता है 3 सबसे नीचे होता है 6 और यहां होता है 9 ठीक है और इसी के बीच में हमारा आ जाता है 1 2 और यहां होता है 4 और यहां आता है 5 फिर उसके बाद 7 8 और यह होता है 10 और यह हो जाता है 11 ठीक है कुछ इ ख़री में जो सूईयां होती हैं तो मान लिजिए यह सुई हमारी 3 पे हैए सूई और 12 तो इसमें 2 इस तरह से ओती एक घंटा की हमने बनाई और एक मिनट की और एक सेकेंड का भी होता है कि इसके बास से आप यह भी देखेंगे कि इनके बीच में इस तरह से लाइने पांच लाइने मिलें जो मिनट वाली होती है इस तरह से पांच लाइने मिनट वाली भी खिची होती है सब में होती है एक ही नहीं कि एक में होती है इन दो और तीन के बीच भी इस तरह से आपको पांच लाइने मिलेंगी तीन और चार के बीच भी इस तरह से पांच लाइने मिलेंगी ठीक है तो हमें यह जानना है कि एक म मिनट में घडी कितने डिगरी का कोड बनाती है तो जो एक मिनट हमारा आता है ये हमारा एक मिनट के अंदर हमारे हमारी घडी जो कोड बनाती है वो 6 डिगरी का बनाती है देखिए यहां से मानली मिनट की तौहीं घुनते में मिनट की सुई को कितना लगता है 306 डिगरी का कोड़ बनती है कितना कब बनाती है 306 ठीक है तो हम लिख सकते हैं कि मिनट की सुई मिनट की सुई मिनट की सुई द्वारा ठीक है 60 मिनट में कितने मिनट में 60 मिनट में क्यों कि यहां से जब हमारी मिनट की सुई गुमेगी पूरा करते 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 जो हमने कहा कि यहां से ऐसे ऐसे गुमेगी तो एक राउंड गुमेगी तो एक राउंड में 60 मिनट होता है जब गड़ी क मिनेट वाली सोई एक चेक कर पूरा लगा लेगी तो आर्थात कितना मिनेट हो जाएगा 60 मिनेट तो 60 मिनेट में कितने डिगरी का कोण बनाती है तो 360 डिगरी का कोण बनाती है तो एक मिनेट में कितने का कोण बनाएगी ठीक है एक मिनेट में कितना का कोण बनाएगी ठीक है एक मिनेट में ठीक है अगर 60 मिनेट में 360 डिगरी का कोड बनाती है तो एक मिनेट में कितना बनाएगी तो 360 अब अटे क्या कर देंगे 60 देखे एक 0 से 10 कड़ गया 6 से 6 चाचे आके 36 यानि कि कितना हुआ 6 मिनेट शेट डिगरी का कोड बनाएग एक मिनेट में कितने मिनेट में एक मिनेट में अर्था अगर वह घडि यहांसे माँ जिए यहां पर जहे हमारा इसमेन इस तरह से मिनेट का होता है तो इसके और इसके बीच का जो एक मिनेट एक खाना जो खिचा होता है वो जो होता है उसमें हमारी गड़ी कितने डिगरी का कोड बनाती है प्रतेक एक मिनेट में छे डिगरी का कोड बनाती है और इन दोनों के बीच जो मिनेट होता है यहां से यहां तक पांच मिनेट होता है एक के बीच पाच पाच का अंतरा अलोता न तो एक मिनट में गड़ी यहमारी कितने डिगरी का कोड बनाएगी छे डिगरी का कोड बनाएगी और इसी प्रकार यह दी कोई पूछ देता है कि एक घंटा में कितने डिगरी का कोड बनाती है एक मिनट में तो बना दी और घंटा में कितने ड एक गंटा में जो बनाएगी एक बटा दो डिगरी का कोड बनाती है ठीक है यह इस प्रकार से हो गया आईए इस पर हम कुछ आपको सवाल समझाते हैं उसके बाद यह बिल्कुल आपको अस्पास्ट अदम कंठस्ट हो जाएगा कि कैसे इसको करते हैं ठीक है तो देखते हैं इसको देखिए कहा है चार बचकर दस मिनट चार बचकर दस मिनट पर कितने कितने अंस का कौण बनेगा बहुत ही आसान सवाल है आप भस ध्यान से देखिएगा हम इसको एक मिनट में आपको समझाते हैं और यह हमेशा के लिए आपको कॉंठस्ट दाएगा कहा गया है कि चार बचके दस मिनट पर कितने अंस का कौण बनेगा घड़ी में अधी चार बचके दस मिनट हो रहा है suppose that कि हमारी जो घड़ी है इसमें चार बचकर दस मिनट हो रहा है तो कितने डिगरी का कौण बनेगा इसमें थोड़ा सा changing कर लेते हैं कह रहा है यह कि सवाल के हिसाब से कि गड़ी में हमारा कितना बज़ रहा है चार बचके 10 मिनट चार बचके 10 मिनट तो मान लिजिया लेते हैं हम कि यह हुआ हमारा चार ठीक है घड़ी में चार इस समय माली जी बज़ रहा है ठीक और जब यह घड़ी अगर यहां से एक round पूरा आई minute वाली घुमती है तो यह तो पूरा घुम जाती है ठीक लेकिन जब यह पूरा घुमती है तो यह जो एक minute होता एक घंटा जब घुमती है तो ये वाला कितना घुमता है बस थोड़ा सा ही तो घुमता होगा ये जो घंटा वाला है मालीजे यहीं पर यहां तक घुमता है तो इसके और इसके बीच में इन दोनों के बीच में कितना समय घुमती है तो केवल पांच मिनट पांच मिनट के बर गंटा वाली सुई कि जो हमारा सुई के बीच में आप देखेंगे तो इस तरह से पांच होतीय मिनिट वाली तो Quốcता वाला शु ॉषर्ड वाली दो पूरा एक रौंड मी जाती हो एक बदल दplets तो जो भी यह 5 मिनिट गूमती है कौन चार वाली तो इसमें हम कर देते हैं 5 का गुड़ा अब यह पांच चार है चार में 5 का यह गुड़ा कर देंगे ठीक है तो चार पंचे क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा चार पंचे 20 अब इसके बाद देखते हैं कि अब इस 5 में गुड़ा कर दिये 4 का तो 5 उक का 20 इसके बाद जो यह बशता है इसको इसमें से घटा देते हैं क्या करते हैं घटा आते हैं अंतर यानि घटा देते हैं तो बीस मुसे यदि हम 10 को घटा दिये ये 20 ऑख ये 20 से हम इस 10 को घटा देंगे तो कितना आ जाएगा दस आ जाएगा ठीक है जो यह दस आ जाएगा अब इस दस में यह आम जानते हैं कि एक मिनट में कितने डिगरी का कोड बनेगा दस गुड़े 6 बराबर क्या हो गया 60 degree का code बन गया ठीक है ये तो 60 degree का code बन गया अब इसके बाद से हम क्या करते हैं जो हमारा ये 10 होता है ठीक है इस 10 का आधा करके हम लिखते हैं क्या करके लिखते हैं आधा ठीक है इस 10 का क्या करते हैं आधा तो इस 10 का आधा क्या हो जाएगा 5 जो की इसी में हम जोड देते हैं इस 10 का आधा करके इसमें क्या करेंगे जोड देंगे तो जो 60 मिनट हमारा था और प्लस ये 5 मिनट था तो दोनों मिला 60 और 5 मिला के कितना हो गया 55 डिगरी का कोड कितने डिगरी का कोड बनेगा चार बच के 10 मिनट पर घड़ी हमारा जो कोड बनाएगी वो दोस्तों कितने डिगरी का बनाएगी 55 डिगरी का बनाएगी ठेक है चार बच के दस मिनट पर जो घड़ी हमारा कोड बनाएगी वो 65 डिगरी पनाएगी किसे बनाएगी हमने कहा ही चार है और चार से चब पांच मान के चलिए गड़ी पूरी एक गंटा गूमति है६ तो बस पांच ही मिनट बात होथा इन सबों के बीच में इस तरह से तो यह गड़ी मैं 5 का गुड़ा कर दिया 5 का 20 हो गया अब इस 20 में से जो हमारा यह 10 मिनट को घटा देंगे तो बचेगा कितना 10 मिनट इस 10 मिनट को घटा देंगे तो बचा 10 मिनट अब जो 10 मिनट हमारा बच रहा है अब आप जानते हैं कि एक मिनट में कितना होता है एक मिनेट में कितना होता है छे डिगरी का कोड़ी बनाती है एक मिनेट में कितने डिगरी का कोड़ी बनाती है छो डिगरी यानि छो अंस का कोड़ी बनाती है तो जब एक मिनेट में छो अंस का बनाती है तो दस मिनेट में कितने का बनाएगी साट हंस का क्योंकि 10 का गुड़ा कर देंगे तो साट हंस का कोड बना दी और उसके बाद से इसमें 5 का हमने क्या किया जो हमारा मिनिट होगा इसका आधा करके इसमें जोड़ देते हैं ठीक है तो 5 का आधा कर दी हमने 10 का आधा किया तो 5 ही हो गया हमारा पैसा डिगरी अब इ दूसरे सवाल को देखते हैं देखें दूसरा कहता है कि तीन बज कर पांच मिनट पर गड़ी कितने डिगरी का कोण बनाएगी गड़ी कितने अंस का कोण बनाती है ठीक है कहता है कोस्चन हमारा ध्यान से देखिए कि तीन बच के पांच मिनट पर घड़ी कितने अंस का कोण बनाती है तो देखिए यह जो तीन आए यह जो हमारा पांच मिनट के बडाबार तो इस तीन वह किसका गुड़ा कर देजैं पांच का तो जब इस पर पंच का करेंगे तो तीन पचे कितना होगा यह पंद्रह हो जाएक ठीक है उसके बासं जो अमारा हमने बच्त है इसको इस में से क्या करते हैं हम गटा देते हैं क्या करते हैं गटा देते हैं अर्थात जो हमारा 15 माइनस क्या हो गया पांच हो गया तो 15 मासे 5 गया तो कितना बचा 10 मिनट बचा ठीक है दस मिनेट बचा यह अम किऊंड रहे हैं इसका गुड़ा क्योंकि घंटे में कर रहे हैं ठीक है तो यह दस मिनेट बच गया अब करते हैं इसका आधा करते हैं इसका आधा करते हैं जो हमारा मिनेट होता है और इसमें लाके जोड देते हैं तो पांच का आधा कितना जाएगा दू सही एक बटा दू कितना जाएगा दो सही एक बटा दू पांच का आधा कितना होगा डाई ही तो होता है तो दो सही एक बटा 2 होता है तो अभी क्या हो जाएगा 60 और 2 ये पुडांग 62 62 सही 1 बटे 2 डिगरी का कोड़ी हमारा क्या करेगी बनाएगी 62 सही 1 बटे 2 डिगरी का कब बनाएगी 3 बच के 5 मिनट पर 3 बच के 5 मिनट पर गड़ी जो कोड़ बनाएगी 62 सही 1 बटे 2 डिगरी का कोड़ बनाएगी दोस्तों इस प्रकार से आप इसको कर सकते हैं इसमें कई question आपको हम हल करा दे रहे हैं जो बिल्कुल आसानी हो जाएंगे और आपको करने में आसानी होगी इसको note करें अब अगला सवाल देखते हैं अगला सवाल कह रहा है कि 9 बज कर 30 मिनिट पर 9 बज कर 30 मिनिट पर घड़ी कितने डिगरी का कोण बनाएगी यानि कितने अंस का कोण बनाएगी कितने अंस का कोण बनाएगी ठीक है 9 बज कर 30 मिनिट पर घड़ी कितने अंस का कोण बनाएगी मान लिजिए इसमें हमें कोई आप्सन दे दिया कि आपसन ए बी सी और डी कि ए बीसी डी में माने लिजए एक दे दिया 105 डिगरी दूसरा ओने 150 डीगरी माने लिज आ य नबहें डिगरी और एक हो गया हमारा क्या 80 डिग्री कि इस तरह से हमें तीन अब नगाट दे संटर इसको देख एक गवडाने कि नहीं जरू था कि आपeld premiवे तो किसमें तो से करेंगे आपसन से इतकत है ठीक है आपमने सर्थ पहले आपको जो घंटा इसको किसमें पारिप इसको करते हैं गटा देते हैं अगर इस में से इसको क्या करेंगे गटा देंगे क्या करेंगे दोस्तों गटा देंगे तो देखिए 45 मिनट में से अगर हमने 30 मिनट गटाया 45 मिनट में से कितना गटाया 30 मिनट गटाया तो कितना बचा कितना बचा भाई 15 मिनट बचा कितना बचा 15 मिनट दिगरी का कोड बनाती है एक मिनट में घड़ी जो है छे डिगरी का कोड बनाती है तो 15 मिनट में कितने डिगरी का कोड बनाएगी 15 अगुड़े क्या कर देंगे आदा करेंगे 15 इसी को इसमें क्या करते हैं हम जोड देते हैं जब 15 को 90 में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 105 डिगरी कितना होगा 105 डिगरी तो घड़ी हमारा कितने का कोण बनाएगी 105 डिगरी तो अर्थात आप्शन नम्मर अमारा इसमें अगर आप्शन दिया है तो कौन सा सही हुआ कि कोई पूछ दे कि 9 बच के 30 मिनेट पे गड़ी हमारा कितने डिगरी का कोड बनाती है तो इस प्रकार आप हाल कर लेंगे इसमें और वी एक्जामपल आपको कराते हैं आईए देखते रहें बस वीडियो पे आप बने रहें एक से बढ़के एक इक्जामपल आपको मिलेगा दोस्तों और देखिए आगे चलते हैं आपको इसमें इतने कोश्चन करा देंगे कि कोश्चन में जो है कोई कंफ्यूजन कोई सस्पेक्ट नहीं रहा जाएगा और आपका कंफ्यूजन बिल्कुल क्या हो जाएगा दूर हो जाएगा दोस्तों अगला सवाल है कह रहा है कि तीन बजकर तीस मिनेट सोरी मिनेट ठीक है तीन बजकर तीस मिनेट पर घड़ी कितने डिगरी का कोड़ बनाती है सतर पचात्तर पचासी और नबहेश यह मैं आपसान इसका दे दिया कि सतर पचात्तर पचासी और नबहेश इसको देखने पहले आप एक क्वेश्चन और देख लीजिए बिल्कुल ध्यान से छोटा साय तब इसको समझने में और भी क्या होगी आसानी होगी जैसे हमें कह देता है कि सात बचकर बीस मिनट पर गड़ी कितने डिगरी का कोड बनाती है गड़ी कितने अंस का कोड बनाएगी ठीक है सात बचकर बीस मिनट पर तो हमने कह यह जो होता इसमें कितने का कुला करते हैं आप 5 के सते कितना हो गया 35 हो गया ठीक और इसमें से इसको क्या करते हैं हम गटा देते हैं क्या करते हैं गटा देते हैं तो जब हम 35 मां से 20 को गटा आते हैं तो कितना बचता है 15 मिनट कितना आया 15 मिनट अब इस 15 मिनट में हम क्या करते हैं 15 मिनट में क्या करते हैं 15 गुड़े च्छा या पंद्र छका कितना होगे हमारा नब्वे अब इस नब्वे में फिर पुना हम क्या करते हैं इस बीस का क्या कर देते हैं आदा तो इस बीस का आदा यह दिकते हैं इसका आदा करेंगे आदा तो आदा कितना होता है दस होता है आदा कितना होगा दस होगा तो नब्वे में दस कितना हो गया हमारा स्व डिग्री की गड़ी हमारी कितने गड़ी का कोड बनाती है ठीक है ऊसी प्रकार से आई वी इस को अबाल हम पुना करें हैं बताते हैं कि इसमें क्या कंडिजन थी जिसकी हो जैसे हमने आपको एक नया एक डेजचाम्पल रखा ठीक है तो आजलें हमने सबसे पहले तो इसमें 6 का हम क्या करते हैं 5 का गुड़ा कर लेते हैं तो 5 त्याई कितना हुआ 15 हो गया ठीक है 5 त्याई 15 हो गया अब इसके बाद से इसको हम क्या करते हैं इसका आदा इसको गटा देते हैं यह हो गया 15 मिनट अब इसमें 15 छका 90 इसमें क्या करते हैं करते हैं, तो पंदरा चका अमारा कितना जाएगा, नभे मिनेट, जब यह पंदरा चका नभे हो गया तो आप देखेे क्या करते हैं, इस जो पंद्रा है इसका आदा जो हम करते हैं इस पंद्रा पंद्रा को क्या करते हैं घटा देते हैं पंद्रा को क्या करेंगे घटा देंगे ठीक है इस पंद्रा को क्या करेंगे घटा देंगे माइनस पंद्रा कर देंगे तो इसमें कितना आ जाएगा पचात्ता डिगरी का ठी तर डिगरी का कोड होगा देखिए यह हो गया और जब यह बड़ा होता है जब यह बड़ा होता है और यह छोटा होता है तब यह गटाने की क्रिया जैसे हमने यहां पर किया है तो करते हैं और नहीं होता है तो नहीं करते हैं तो अब आए आगले सवाल पर चलते हैं दोस्तो झाल झाल चार बच कर 35 मिनट पर कितने अंस का कोड़ी बनाएगी तो आए देखते हैं कि चार बच कर 35 मिनट पर कितने अंस का कोड़ बनाती है तो सवार प्रतम हम क्या करते हैं इसमें क्या करते हैं पांच का गुड़ा करते हैं तो पांच उपक का कितना हो गया बीस इसमें से इसको क् को जब गटाते हैं तो यह get out 5 मिनंट अभी यह जो गपनर तो कितना बचा 15 पंदर कुणण च्हाश का पंदेरब recorded कितना हो गया और सका 90 मिनट यह हो गया अब इसके बाद साल कर लेते हैं 90 मिनट प्लस इसका आधा, ठीक है, तो 35 का आधा कितना होगा, साड़े सत्र, ठीक है, 35 का आधा जो होगा, यह होगा, साड़े सत्र, ठीक है, सत्र सही एक बटे, दो कर लेते हैं, 35 का आधा कितना होगा, साड़े सत्र होगा, क्यों होगा, देखें, इसको काटेंगे, जब इसका आधा होगा तो हम घटा जोड़ देते हैं और जब यह बड़ा होगा यह चोटा होगा तो हम क्या करेंगे गटा देंगे यह कंडिशन याद तो जब 90 में दे 17 घटा देंगे तो कितना बचेगा बाँतर साड़े 72 डिगरी ठीक है तो घड़ी हमारा कितना का कोण बनाएगी साड़े 72 डिगरी का कोण बनाएगी एस प्रकार इसको इसको हम कर सकते हैं कि घड़ी हमारा कब कितना है यह हो गया इसके बाद से हमारा नेक्स सवाल है और जिसको आखरी सवाल है अब बस लाश्ट सवाल इसमें एक आप और देख लीजिए देखिए बिल्कुल आन तक जो सवाल देखेंगे उसमें और भी वज़ा है कि 9 बज के 10 मिनट पर देखिए क्या है 9 बज कर 10 मिनट 9 बज कर 10 मिनट पर घड़ी कितने अंस का कोड बनाती है तो 9 बज के 10 मिनट पर घड़ी कितने अंस का कोड बनाती है आए इसको हम देखते हैं कि 9 बज के 10 मिनट पर घड़ी कितने अंस का कोड बनाती है और कैसे सॉल्ट करेंगे इसमें हम क्या करते थे हमेशा 5 का गुड़ करेंगे तो 95 कितना हो जा रहा है तो हमारा कितना बच गया 45 कितना है तो अमारा हो गया 35-10 कर दिये तो हमारा हो गया 35 अब ठीक तो इसके बाद से दोस्तों हम क्या करते हैं इस 35 में क्या करते थे हम 6 का गुड़ा करते हैं तो 35 आगुड़े 6 तो कितना हो जाता है हमारा 35 गुड़े 6 पांच चका 30 और 6 तरी अठारा ठीक है 210 डिगरी पांच चका 30 और 6 तरी अठारा और 3 यानि कि 210 डिगरी जो हुआ यह हमारा आगया तो यह बता ही है गड़ी 210 डिगरी का कोड़ बनाती है कहीं नहीं बनाएगी इसमें आपको एक कंडिशन हमेशा याद रखनी पड़ेगी कि गड़ी जो है कि सदाव 180 से अध कर लिक का कोड नहीं ठीक है जब भी कि गड़ी बनाती है हम देखते लेते हैं कि इसमें इस तरह से मालीजी हमारी गड़ी है ठीक है और इस गड़ी में के यह मालीजी एक कोड बनता है इस प्रकारसे यहां पे हमारा होता है हमान लिजे 12 एक 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और 11 तो इस तरह से हमारी में लिजे घड़ी और इस तरह से कोड बनता है तो जो यह कोड होता है इसको हम अंता कोड काते हैं और यह जो बाहरी कोड होता है यह बाहर वाला हिस्सा होता है इसको हम बाहर कोड काते हैं अज पूरा एक चक्कर लगा लेती है घड़ी तो कितना ह प्रियाद रखेगा कि 180 अधिक कोड नहीं बनाती है ठीक है 180 अधिक का कोड नहीं बनाती है एक पॉइंट आप note करके लिखलीजिए कि घड़ी 180 अधिक कोड नहीं बनाती है note में लिखलीजिए ठीक है? क्या आईए? कि घड़ी में घड़ी में कभी भी कभी भी 180 अंस से अधिक का कोण नहीं बनता है ये एक पॉइंट आप विशेश रूप से याद कर लिए कि घड़ी में कभी भी एक सोवस्यन से अधिक का कोण नहीं बनता है तो जो एक सोवस्यन से अधिक का कोण बनेगा यानि जो ये बाय कोण बनेगा इस बाय कोण को अंता कोण में से घड़ा देंगे अरे पूरे कोण में से घड़ा देंगे तो ये पूरा हमारा जो गड़ी बनाती है 360 डिगरी का कोड बनाती है कितने का 360 डिगरी का कोड बनाती है तो हमें अगर अंता कोड निकालना है तो 360-2 कोड क्या हता है अगर हमें अंता कोड निकालना है अंता कोड निकालना है घड़ी का तो क्या करेंगे 360-2 एकोड, इसको कर लेंगे, तो 360 मह से हमारा बाइकोड क्या आया था? 210, 210, देखेंगे, 360 मह से 210 घटा दीजिए, तो कितना बच गया? 0 बच गया, यहां कितना हो गया? 5 हो गया, अब यहां कितना हो गया? कि एक हो गया है तो 150 डिगरी का कोड क्या करेगे गड़ी यहां पर बनाएगी कितने का बनाएगी एक 180 डिगरी का कोड बनाती है इसमें एक छूड गई थी जो की गड़्बडी है इसमें और हमने यां 210 तो कर दिया था ठीक है यह 210 तो ठीक पांच जोड़ देंगे तो 215 डिगरी का ही हमारा बाइकोड बना है जब 215 डिगरी का बाइकोड बना है तो गड़ी में से हम 215 ही घटाएंगे तो 215 जब घटा दिये तो 145 डिगरी का कोड हमारा गड़ी क्या करेगी बनाएगी अर्थात यहां जो हमारा कोड यह मानके चलि से ठीक तो यदि आप चैनल पर दोस्तों नए आया हैं तो चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और वेल आइकन का पटन दबाना ना भूलें ताकि हम जो भी नई वीडियो हमेशा आपके लिए लाते रहते हैं और इस घड़ी पर अभी हम दो चार पार्ट और बनाएंग पर यदा वे में दोड़ी परत्यू को चैनल से उड़ी हमंभी हम उड़ी में उक नहां हम दो हम जलांऴ ह।